अगर मैं तीनों सब्जेक्ट्स को कंपेयर करूं जो तुम्हारे JEE Mains के पेपर में पूछे जाते हैं, तो केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर तुम कम मेहनत में ज़्यादा स्कोर कर सकते हो, कम डिवोशन लगा करके तुम और ज़्यादा नंबर ला सकते हो अगर तुम इसको फिजिक्स और मैथ से कंपेयर करो तो। तो आज इस वाली वीडियो में यार मैं तुम्हारे लिए एक बहुत ही तगड़ी BLOCK STRATEGY लेकर के आया हूँ। ब्लॉक वन, टू और थ्री में ये स्ट्रैटेजी डिवाइडेड है। जितने लोग की भी केमिस्ट्री यार पटरी से उतरी हुई है ना, वो लोग इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करो। और मेरी बात मानो, अगर तुम स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करोगे, देखो सुन तो सभी लोग लेते हैं, मैं भी दस लोग को बोल दूंगा, तुम सुन सुन भी लोगे। बात यह कि क्या तुम उसको इंप्लीमेंट करते हो क्या। इस वीडियो में ए टू जेड बताऊंगा कि भैया करना क्या है, कौन कौन से ब्लॉक्स को कैसे कैसे फॉलो करना है और कहाँ से करना है वो भी बता दूंगा, नोट्स कहाँ से मिलेंगे वो भी बता दूंगा। तो सारी चीज़ तुमको इसी वीडियो में मिलने वाली। उसके लिए यार एक लाइक तो बनता है, फटाफट से लाइक कर देना। कोई भी फीडबैक हो, कोई रिक्वायरमेंट हो या कुछ और तुमको बताना हो तो वो उसके लिए तुम कमेंट सेक्शन में फ्रीली एकदम ओपन माइंडेड जा करके बता सकते हो कि भैया इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है या ऐसा कर दो, अपन वो चीज़ कर रहे होंगे। बाकी चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं करा यार फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। इस चैनल में तुमको पता है यार बहुत तगड़ी हमारी सफलता बैच चल रही है। बाकी तुमको सारे time to time motivation, guidance, paper solution सारी चीज़ मिलते जा मिलते रहती है, तो उसको तुम जा करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब बड़े ध्यान से सुनना, केमिस्ट्री को मैंने तीन ब्लॉक्स में डिवाइड कर रखी है। डिपेंड करता है यार कि तुम तीनों कर पाओगे कि स्टार्टिंग दो में कर पाओगे। तो अगर तुम्हारी केमिस्ट्री अभी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है और तुम कोई ऐसा ढूंढ रहे हो कि भैया मेरे को बस ऐसा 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 कोई बता दे, इतना कर ले तो मैं उतना नंबर ले आऊंगा, तो उसके लिए ये बेस्ट वीडियो होने वाली है। एंड तक सुनना, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा। और ब्लॉक नंबर वन ऐसा ब्लॉक है जिसमें तुमको बहुत कम मेहनत डालनी पड़ेगी और एक बार एफर्ट्स पुट करोगे ना तो वहां पर बहुत ज़्यादा श्योरिटी है कि क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। पहले ये ब्लॉक को सुन लो, फिर बताऊंगा कि करना कहाँ से। ब्लॉक में पहला चैप्टर तुमको करना है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, दूसरा चैप्टर तुमको करना है हाइड्रोजन, तीसरा पॉलीमर्स, चौथा केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, पांचवा बायोमोलिक्यूल्स, छठवां मेटलर्जी, सातवां है तुम्हारा सरफेस केमिस्ट्री और आठवां है तुम्हारा सॉलिड स्टेट। ये सारे चैप्टर्स तुम्हारे ब्लॉक वन में है। आठ चैप्टर मैंने यहां पर तुमको बता दिए जिससे तुम एट फोर ज़ा थर्टी टू मार्क्स ला सकते हो मिनिमम। हो सकता है कि यहां पर तुम्हारे कई किसी चैप्टर से दो क्वेश्चन पूछ ले। मैं रिपीट कर रहा हूं, environmental chemistry, hydrogen, polymers, chemistry in everyday life, biomolecules, metallurgy, surface chemistry और सॉलिड स्टेट। ये आठ चैप्टर तुमको श्योर श्योर तुमको देंगे थर्टी टू मार्क्स या फिर उससे ज्यादा बोल सकते हो थर्टी टू से लेकर के फोर्टी। अब करना कहां से, ध्यान से सुनना। Environmental chemistry, hydrogen, polymers, chemistry in everyday life, biomolecules, metallurgy, ये जो तुम्हारे छह चैप्टर हैं वो मैंने अपने स्पेशल क्लास पे करा रखा है काफी बार। तो तुम अनअकैडमी के ऐप पे या वेबसाइट पे जाओ, सर्च करो Vipul bagga, वहां स्पेशल क्लास के लिस्ट में तुमको मिल जाएगा, नोट्स भी मिल जाएंगे, स्लाइड्स को डाउनलोड करना। नोट्स में दिक्कत होती है भैया शॉर्ट नोट्स, तो अगेन मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, T dot me slash Vipul Bagga, वहां के फाइल सेक्शन में तुमको नोट्स भी मिल जाएंगे। और इनको तुम बस उस स्पेशल क्लास से कर लोगे, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लोगे, तुम्हारा काम आराम से हो जाएगा। विश्वास करो, इनको पहले करो रेदर देन भैया हर जगह ये मत पूछो ये कब हो रहा है, इक्विलिब्रियम कब हो रहा है, पहले इन इस ब्लॉक वन को फॉलो करो।
ब्लॉक टू में सबसे पहला चैप्टर होगा एटॉमिक स्ट्रक्चर। अच्छा पहले वो बता देता हूँ भैया सरफेस केमिस्ट्री और सॉलिड स्टेट कहाँ से करना है ब्लॉक वन का, तो वो यार मैंने सफलता बैच में इसी चैनल में पढ़ा रखा है वन शॉट में, जाकर उसको फॉलो करो, देखो क्वेश्चन आराम से बन रहे बॉस, ठीक है। उसके बाद ब्लॉक नंबर टू में सबसे पहले तुम्हारा अब ये वाला ब्लॉक है जहां पर ना यार तुमको मेहनत मीडियम लग सकती है, लेकिन यहाँ पर स्कोर करने के चांस ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर तुम्हारे हाई वेटेज चैप्टर्स बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर तुम्हारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट फिजिक्स में भी पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री में भी आते हैं, और एटॉमिक स्ट्रक्चर मैंने सफलता बैच में बहुत तगड़े से करा रखा है, सबसे पहला लेक्चर था, उसको जाकर के अगर तुमने फॉलो कर लिया, चार घंटे का लेक्चर है, वन पॉइंट टू फाइव एक्स में साढ़े तीन घंटे के आसपास देख लिया, तुम्हारा यार आराम से एटॉमिक स्ट्रक्चर में काम हो जाना है। नेक्स्ट है तुम्हारा थर्मोडायनेमिक्स। अब थर्मोडायनेमिक्स की क्लास तुम्हारी इस सैटरडे को होने वाली सफलता बैच में, उसमें बैठ गए तो अगेन तुम्हारा काम आराम से हो जाएगा। उसके बाद है एस ब्लॉक। एस ब्लॉक को तुम ब्लॉक वन में भी रख सकते हो, बट कई लोग को रटना पसंद नहीं होता, इसलिए मैंने ब्लॉक टू में रखा है। S block, P block and D and F block, यानी कि एंटायर ब्लॉक केमिस्ट्री तुम्हारी टू पे है। वो इसलिए क्योंकि क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं और हमको रटना पसंद नहीं है, हम मेहनत जो है वो करते नहीं है। तो अगर तुम नंबर लाना चाहते हो, बोर नहीं होते हो ना, मतलब कि तुम्हारे लिए अगर बोर होना इंपॉर्टेंट है तो तुम छोड़ सकते हो इस चीज़ को, है ना। लेकिन अगर तुम्हारे लिए नंबर लाना ज़्यादा ज़रूरी है मेरे भाई, तो तुमको ब्लॉक केमिस्ट्री करनी है। अब कहाँ से करनी है, मैंने अगेन स्पेशल क्लास में सारी करा रखी है, खुद से करना चाहिए क्योंकि मैंने जो स्पेशल क्लास में कराई है, मैं बोल रहा हूँ पूरी एनसीईआरटी का ही जोड़ निचोड़ है तुम्हारा, ठीक है। तो तुमको अगर करनी है तो तुम खुद से अपने हाथ से भी एनसीईआरटी पूरी लिख लिख करके समझ सकते हो। क्या करो, एक दिन एक ग्रुप को टारगेट कर लो कि आज मैं इस ग्रुप को फिनिश करूंगा, इसके physical properties, chemical properties, diagonal relationship, जो भी सारे कंपाउंड्स खत्म। फिर अगले दिन तुम अगला ब्लॉक, एक अलग अगला ग्रुप जो है वो उठा सकते हो। इसके बाद कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और तुम्हारा केमिकल काइनेटिक्स, ये सारे तुम्हारे जो होंगे वो होंगे ब्लॉक नंबर टू पे। अब अगेन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मैंने करा रखा है सफलता बैच में, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री मेरे ख्याल से इस बैच में हो रखा है, अगर तुमने नहीं किया है तो अगेन मेरी स्पेशल क्लास में तुमको वो भी मिल जाएगा। और केमिकल काइनेटिक्स भी रेडियो एक्टिविटी के साथ साथ मैंने सफलता बैच में करा रखा है, सबकी नोट्स तुमको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अब आता है ब्लॉक नंबर थ्री। अब मैंने एंटायर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को apart from biomolecules and polymers block number three पर रखा है, वो इसलिए क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों को ऑर्गेनिक टफ लगता है, एक काइंड ऑफ मेरे को भी लगता था। तो अगर तुमको ऑर्गेनिक इजी लगता है तो तुम जो पार्ट तुमको लगता है तुम उसको पहले कर सकते हो। मैं बोलूँगा तुम पहले अमीन से स्टार्ट करना, अमीन्स करना, उसके बाद तुम बेसिक हाइड्रोकार्बन और आइसोमेरिज्म वगैरह सब कर सकते हो, और फिर तुम aldehyde, ketone, alcohol, phenol, ether वो सारे पार्ट पर आ सकते हो, ठीक है। इसके बाद मोल कॉन्सेप्ट, इक्विलिब्रियम और तुम्हारा बचा हुआ एक आध जो चैप्टर है लाइक सॉल्यूशंस, वो तुम लास्ट में कर सकते हो, क्योंकि सॉल्यूशन, मोल कॉन्सेप्ट, इक्विलिब्रियम है ना, अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर, इसके थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चंस बनाते हैं jee mains वाले, तो हो सकता है तुम्हारे शिफ्ट में इजी आ जाए, हो सकता है तुम्हारे शिफ्ट में थोड़ा सा टफ टाइप का क्वेश्चन जो है वो आ जाए। तो ये कंप्लीट तुम्हारी BLOCK STRATEGY रहने वाली है। ब्लॉक नंबर वन को श्योर शॉर्ट कर लो, बहुत ज़्यादा कम मेहनत पे बहुत अच्छे मार्क्स मेरे भाई मिल जाएंगे। इसके अलावा तुमको और भी कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।
स्पेशल क्लास एक बार मेरी जा करके प्रोफाइल ओपन करो, जब पढ़ना स्टार्ट करोगे, इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और नोट्स के लिए अगेन मैंने तुमको बता दिया है। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बताना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। ब्लॉक वाइज चलो, और ब्लॉक में जो भी मैंने लाइन से बताया वो भी चलो। अगर इसका तुम स्क्रीनशॉट चाहते हो तो वो भी मैं भेज दूंगा। और अगर तुमको ऐसा लगता है ना ये नहीं मिल रही स्पेशल क्लास, तो वो भी मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं पढ़ करके उसका भी, अ, पिन जो है, अ, पिन करवा दूंगा उसको कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। All the very best to everyone. और हाँ, तुम्हारा बोर्ड्स एग्जामिनेशन कैसा गया केमिस्ट्री का, वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, पेपर कैसा आ रखा था। All the very best.